अस्सलाम वालेकुम M G T two zero one financial management की असाइनमेंट का सोल्यूशन आज हम इस वीडियो में करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। इसकी ड्यू डेट जो है वो एट नवंबर है। इसका टॉपिक जो है वो प्रेजेंट वैल्यू का है। यहाँ पे एक सिनेरियो पूरा लिखा हुआ है कि आपने टाइम वैल्यू ऑफ मनी जो है वो एक जो है वो फंडामेंटल प्रिंसिपल है जो कि आपको आइडिया देता है कि मनी जो है वो आपको फ्यूचर में क्या वैल्यू देगी, ठीक है, क्या कितना आपको जो है उसका उसकी अर्निंग कैपेसिटी क्या होगी, ठीक है। ये सारा आपको इसके थोड़ी सी प्रेजेंट वैल्यू के बारे में डिटेल लिखी गई है ताकि आपको डिसीजन मेकिंग में और आपको इन्वेस्टमेंट वगैरह करने में अच्छा हेल्प हो सके। हम आते हैं केस की तरफ। यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको सपोज़ करें कि आपको एक जॉब जो है एक रिप्यूटेबल कंपनी में आपको डिग्री कंप्लीट करने के बाद ऑफ़र हो रही है, ठीक है, या आप वहाँ पे करना चाह रहे हैं। उसका हाई कंपनी में हायरिंग के लिए आपको असाइनमेंट दी जा रही है कि आपको प्रेजेंट वैल्यूज़ जो हैं वो कैलकुलेट करनी है फॉर प्रिंसिपल वैल्यूज़ की, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आपने जो है डिसीजन लेना है हर चीज़ का based on the present value principal for four scenarios. आपको चार जो है प्रिंसिपल वैल्यूज़ का कैलकुलेट करनी है, ठीक है। अब तमाम सिनेरियोज़ जो हैं इनकी वैल्यूज़ तो दी गई हैं। सिनेरियो वन में बताया गया कि आप सपोज़ करें कि आपको जो है वो सिक्स लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, ठीक है, यहाँ पे एक ज़ीरो मिस आ रहा है। आप सपोज़ करें कि आपको जो है तीन साल बाद जो है वो छः लाख बीस हज़ार रिसीव होगा। बैंक आपको सिंपल इंटरेस्ट रेट जो है वो ऑफ चार्ज करेगा जो कि है एलेवन परसेंट पर एनम, ठीक है। तो ये सिंपल इंटरेस्ट का हो जाएगा। सिनेरियो टू में बताया जा रहा है कि आपको जो है वो फ्यूचर वैल्यू या प्रिंसिपल अमाउंट जो है वो सेवन लाख की रिसीव होगी आफ्टर फोर इयर्स और एनुअल जो है इसका प्रिवेलिंग कंपाउंड इंटरेस्ट है। यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला यूज़ हो रहा है, ठीक होगा, क्योंकि ये कंपाउंड इंटरेस्ट का जो है वो सिनेरियो में जिक्र है जो कि है टेन परसेंट। उसके बाद में सिनेरियो थ्री में बताया जा रहा है कि आपको जो है वो अमाउंट होगी receive six lakh after four years. Bank जो है वो आपको twelve percent semi annual compound interest rate charge कर रहा है। यहाँ पे जो है वो सेमी एनुअल इंटरेस्ट रेट का जिक्र है। सिनेरियो फोर में बताया जा रहा है सपोज करें आप रुपीज़ एटी थाउजेंड बैंक में at the end of every year जो है वो इन्वेस्ट करेंगे for seven next seven years, सात साल तक आप इन्वेस्ट करेंगे। इंटरेस्ट रेट जो है वो डिपॉजिट जो आप कर रहे हैं उस पर एट परसेंट पर एनम है, ठीक है। ये आपको सारी सिनेरियो बताई गई हैं। रिक्वायर्ड क्या है, आपने present value of each scenario आपने तमाम की कैलकुलेट करनी है, तमाम सिनेरियोज की प्रेजेंट वैल्यूज़ कैलकुलेट करनी है। और टू में बताया गया कि आपने ये बताना है कि इनमें से कौन सा जो सिनेरियो है वो कॉन्सेप्ट ऑफ एनुटी पे बेस कर रहा है।
और बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है इसमें हाईएस्ट प्रेजेंट वैल्यू आएगी और क्यों आएगी। बाकी यहाँ पे लिखा गया है कि नोट में कि आपने जो इसकी जो वर्किंग है, फॉर्मूलाज जो हैं वो मैंडेटरी हैं, इनके मार्क्स हैं और कॉपी पेस्ट आपने कोई नहीं करनी इमेज भी और इस तरह की कोई चीज़ नहीं करनी, ठीक है। ये आपने खुद से सॉल्व करना है और इसमें कोई भी वही वाली जो बेसिक इसकी रिक्वायरमेंट्स हैं वो बताई गई हैं कि टाइम्स न्यू रोमन होना चाहिए या एरियल होना चाहिए, इसका जो फॉन्ट साइज स्टाइल है साइज़ ट्वेल्व होना चाहिए। बाकी एज it is जो भी आपके असाइनमेंट्स में बताई। M G T two zero one financial management की असाइनमेंट का सोल्यूशन हम लोग करने वाले हैं। आपने इसको कॉपी पेस्ट नहीं करना, कैलकुलेशन एक मरतबा से ज़रूर करनी है ताकि इसमें कोई अगर मिस्टेक हो तो वो मुझे आप इन्फॉर्म कर सकते हैं। अब सिनेरियो नंबर वन हमारे पास ये था कि आपने जो है रिसीव करनी है अमाउंट जो कि सिक्स लाख ट्वेंटी थाउजेंड थी आने वाले थ्री इयर्स में, ठीक है, जिसमें बैंक आपको जो है वो सिंपल इंटरेस्ट रेट जो है वो टेन इलेवन परसेंट चार्ज कर रहा था। ये जो सिनेरियो है इसमें सिंपल इंटरेस्ट मैंने जैसे बताया वो है। अब सिंपल इंटरेस्ट की जो प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए जो फॉर्मूला यूज़ होता है उसमें हम क्या देखते हैं, P V is equal to future value over one plus R T. R में जो है इसमें इंटरेस्ट रेट है, जबकि टी जो है वो नंबर ऑफ टाइम्स है, नंबर कितने देर के लिए वो होगा। इनमें हम वैल्यूज़ को पुट करेंगे, ठीक है, तो वो क्या हमारे पास वैल्यू आएगी सिक्स लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। इसको डिवाइड करेंगे, जो आप वैल्यू आएगी वो four lakh sixty six thousand one six seven आएगी, ठीक है। ये आपकी जो है ये अमाउंट ऑफ प्रेजेंट वैल्यू है, ठीक, जो कि आपने यहाँ पे रिसीव करनी है या इसकी जो मौजूदा वैल्यू है। सिनेरियो टू में बताया जा रहा है कि आपको जो है, जो मैंने पहले जिक्र किया कि सेवन लाख आपको फोर ईयर बाद मिलेगा। इसमें जो है वो हमने फॉर्मूला जो यूज़ करना है वो है present value is equal to future value over one plus R और जो है इसकी पावर एन, ठीक है। यहाँ पे इसको आप दो, दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अगर आप एफ वी और ब्रैकेट में one plus R minus N भी ले सकते हैं, फिर भी आंसर सेम ही आएगा। इसमें हमने सेम वैल्यूज़ को पुट करना है, ठीक है, और इसकी कैलकुलेशन के बाद चार लाख अठहत्तर हज़ार एक सौ इकतालीस आपकी जो वैल्यू आएगी जो कि प्रेजेंट वैल्यू होगी। अब सिनेरियो थ्री में बताया जा रहा है कि यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला है, पहले भी कंपाउंड इंटरेस्ट का था, सिनेरियो वन में सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला था, टू में कंपाउंड इंटरेस्ट का था, और सिनेरियो थ्री में भी कंपाउंड इंटरेस्ट का ही होगा, पर यहाँ पे ये सेमी एनुअली चार्ज की जा रही है, इस वजह से इसकी हम थोड़ी सी कैलकुलेशन डिफरेंट करेंगे। वो ऐसे कि यहाँ पे हमें सेमी एनुअली है, मतलब कि साल में हम दो मरतबा इसको पे करेंगे तो हम ट्वेल्व को डिवाइड कर देंगे टू पे, क्योंकि हम दो मरतबा पे कर रहे हैं। अब जो फोर है वो नंबर ऑफ़ टाइम्स है। एक बात याद रखें, कैलकुलेशन में हमेशा सेम वैल्यूज़ आनी चाहिए। जैसा कि देखें फोर ईयर है, ठीक है, ये ईयर्स में है, जबकि ट्वेल्व परसेंट ये एनु सेमी एनुअली है, ठीक है, ये मंथ्स में वैल्यू है। तो इसलिए हम इनको इक्वल करेंगे, फोर को मल्टीप्लाई करेंगे टू से, क्योंकि हम वन ईयर में टू टाइम्स जो है इसकी पेमेंट कर रहे हैं, टू इंस्टॉलमेंट्स कर रहे हैं, तो इसलिए ये four multiply by two is equal to eight, ठीक है। अब ये जो इसका फॉर्मूला यूज़ होगा वही वाला फॉर्मूला हम पुट करेंगे, ठीक है। इसमें future value, present value is equal to future value over one plus R over N. यहाँ पे हम इसको डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ टाइम्स कि मतलब कि बारह जो है वो हमारी बारह परसेंट जो हमारी इंटरेस्ट थी, इसको डिवाइड टू से कर देंगे तो वो हमारे पास मतलब सेमी एनुअली की वैल्यू आ जाएगी। इस तरह से नंबर ऑफ टाइम्स को भी हम डिवाइड कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, four two multiply four is equal to eight, ठीक है। इसको मज़ीद सिंप्लीफाई करने के बाद जो हमारे पास प्रेजेंट वैल्यू की अमाउंट आएगी वो three lakh seventy six thousand two hundred twelve rupees आएगी। सिनेरियो फोर में जो आपको बताया जा रहा है कि आपने एंड ऑफ द ईयर हमने इन्वेस्टमेंट करनी है, तो ये जो है वो ऑर्डिनरी एनुटी का फॉर्मूला है, क्योंकि उसमें हम at the end of the year और सीरीज़ ऑफ पेमेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसके जो फार्मूलाज यूज़ होंगे उसके लिए प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए आर जो प्रिंसिपल अमाउंट है और one minus one plus R, ठीक है, आर जो आपकी नंबर ऑफ जो जो है आपकी इंटरेस्ट रेट है और नंबर ऑफ टाइम्स या नंबर ऑफ ईयर्स जो है वो एन से इसको रिप्रेजेंट किया गया है, ठीक है। ये आपकी वैल्यूज़ को आपने पुट करना है और इसको मज़ीद सिंप्लीफिकेशन करने के बाद आपकी जो वैल्यू आएगी वो four lakh seventeen thousand nine hundred eighty six rupees आएगी, ठीक है। कि फोर चारों जो सिनेरियोज हैं इनकी हमने प्रेजेंट वैल्यूज़ को कैलकुलेट कर लिया है, ठीक है। अब हमने बताना है कि जी कौन सा क्वेश्चन नंबर टू में हमने बताना है इसमें कॉन्सेप्ट ऑफ एनुटी किस में है। तो सिनेरियो फोर में जो है यहाँ पे कॉन्सेप्ट ऑफ एनुटी है जो और ऑर्डिनरी एनुटी यहाँ पे यूज़ की गई है। यहाँ बताना है अपने उसके बाद में कि आपने बताना है कौन सा ऑप्शन जो है वो उसमें हाईएस्ट प्रेजेंट वैल्यू है और क्यों है। तो according to calculation scenario two में जो है वो हाईएस्ट प्रेजेंट वैल्यू है, क्योंकि इसमें जो है आपकी कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला है और जब इसको हम डिस्काउंट करेंगे, इसको डिस्काउंटिंग कहते हैं, ठीक है। जब हम इसको डिस्काउंट करेंगे तो फिर हमारे पास जो है वो हायर वैल्यूज़ आएंगी। देखिए four lakh seventy six seventy eight thousand one hundred forty one rupees जो हमारे पास वैल्यूज़ आई हैं। इस तरह ये प्रेजेंट वैल्यू प्रीवियस किसी भी हमारे फोर के फोर सिनेरियोज में से किसी में भी नहीं है। होपफुली आपको इसकी समझ आई होगी। इसकी आपने थोड़ी सी जस्टिफिकेशन लिखनी है, वो आप दो से तीन लाइंस की अपने पास से लिख लीजिएगा। होपफुली आपको इसकी समझ आई होगी। कोई क्वेश्चन हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पे आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं। होप फॉर द बेस्ट. अल्लाह हाफिज़।